हेलो एवरिवन यह है वीडियो वर्ल चैनल और आप देख रहे हैं MATLAB Tutorial Series टाइम की कमी होने की वज़े से हम छोटी छोटी वीडियो बनाएंगी MATLAB की तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट वीडियो बना चुका हूं आप उसकी प्लेडिस्ट में देख सकते हैं MATLAB के एक प्लेडिस्ट में ने बना दी उसमें आप देख सकते हैं MATLAB को इंस्टॉल करके क्रेक कैसे करना है 2018 MATLAB को और बेसिक टूटोरियल उसमें फर्स्ट टूरियल में है यह दे टू टूरियल है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज टिग्नोमेट्र की कुछ फंसें स्टार्ट करते हैं से कॉस, साइन, 10 इन सब की वैल्यू अगर हमें कॉस एग्जामपल हमें चाहिए वैल्यू कॉस 10 की वैल्यू तो हमें कॉस टाइप करे करेंगे ब्रैकेट में 10 करके देखते हैं कॉस ब्रैकेट 10 एंटर चलिए स्टार्ट करते हैं कॉस ब्रैकेट 10 एंटर कॉस की वैलियू आगए इसी तरह हम साइन ब्रैकेट 10 एंटर साइन की वैलियू हो गए जैसे कि हमें पता है कि कॉस स्क्वाइर ठेटा प्लस साइन स्क्वाइर ठेटा इसकोल टू 1 होता है तो हम दोनों का 1 करके देखते हैं ठीक है तो सबसे पर लेमें इंग वेरियेबल बना नहीं चीजिए यू इसकोल टू स्क्वाइर प्लस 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 स्क्वाइर स्क्क् Wire क्या हना चाहिए यह वन वन आजय बैरे कुट Scene बोलिक एक्सप्रेशन सिम्बोल एक्सप्रेशन का मतलब है के हमने हां पर यू डिफाइन किया वी डिफाइन किया उनको कुछ वेल्यू दिया ने तब 24 होने आंसर भी कुछ value माया हम चाहते हैं हमारी equation का answer भी equation में ही आए symbols में आए ठीक है जैसे कि हमने को equation xy की equation को हम solve करेंगे और हमने xy की value नहीं है given तो हमें xy की form में equation का solution आएगा इसी को बोलते है symbolic और इसके लिए आपको type करना होता है s y m s ठीक है ट्राइ करते हैं पहले इसको clear कर लेते हैं c l c clear c l c clear c l e r clear ठीक है तो सबसे पहले मैंने लिखा s y m s space x space y क्योंकि जो मैं equation लिखने वाला हम उसको solution x और y में आएगा ठीक है यह मैंने लिख दिया x और y को symbolic उना दिया अब मैं एक चीज लिखता हूँ x minus y ठीक है into bracket x minus y की power 2 कितना आना चाहिए जब हम x minus y की power 2 को multiply कर रहे है x minus y से तो x minus y की power 3 आना चाहिए देखते हैं ओके यह इसलिए आया है यहां पर क्योंकि मैंने power का symbol नहीं लगाया ठीक है तो मैं यहां पर क्या करता हूँ यहां पर इस 2 को हटा गए पहले power फिर 2 अब enter बार रहे हो देखिए x minus y into x minus y की power 2 क्या आगया x minus y की power 3 इसको expand भी कर सकते हैं देखिए exp and expand type करेंगे और bracket में लिखेंगे ans bracket close enter देखिए expand होगी ठीक है यह equation पूरी open होगी अब आपको अगर इस equation को factor बनाना है close करना है तो लिखेंगे factor ब्रैकेट में ans close देखिए फिर से equation के factors आ गए तो इस तरह से हम technometric है बहुत basic tutorial है time की कम ही है इसलिए मैं छोड़ चोड़ चोड़ बनाऊंगा अगर आपको वीडियो पसंद आयो तो like किए subscribe कीजिए comment कीजिए और मुझे ये भी बताइए comment में की छोटी small length की video अच्छे होती है tutorial के लिए या long length की आप full video चाहते हो आदे घंटे की गंटे की तो please comment करेंगे ना बोले thank you